हाय एवरीवन, तो आज यार हम इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें जो कि यार सिंक्रोनाइजेशन एंड एसिंक्रोनाइजेशन ट्रांसमिशन, या फिर जो हमने पिछले वीडियो के अंदर पैरेलल एंड सीरियल ट्रांसमिशन पढ़ा था, तब हमने आपको यहाँ पे सिंक्रोनाइजेशन या synchronous और Asynchronous के बारे में भी थोड़ा सा आइडिया दे दिया था। अब यार आज इस वीडियो के अंदर हम डिटेलिंग में पढ़ने वाले हैं एंड उसके बाद आपको एक्स्ट्रा चीज़ें भी मिलेंगी कि Asynchronous की कौन कौन सी टेक्निक्स हैं, उसके बारे में थोड़ा सा आइडिया दे देंगे। ज़्यादा आती नहीं है वो, बट तब भी स्ट्रोब्स एंड हैंडशेकिंग क्या होती है उसके बारे में भी एक ब्रीफ थोड़ा बहुत आइडिया आपको मिल जाएगा। तो ये वीडियो True Engineer की मैं आपको बोलूँगा कि पहले वाला जो वीडियो होगा पैरेलल और सीरियल डेटा ट्रांसफ़र वो ज़रूर देख के आना, then आपको synchronous और Asynchronous ट्रांसमिशन ऑफ डेटा भी समझ में आ जाएगा। ठीक है भैया, अब synchronous में क्या होता है पहले वो समझते हैं। तो हम अभी तक सेंडर और रिसीविंग एंड पे देख रहे थे कि डेटा किस तरीके से सेंड हो रहा है, डेटा का ट्रांसमिशन कैसे। तो मान लो ये सेंडर एंड है और ये मान लो रिसीविंग एंड है। ठीक है भैया, सेंडर ने कुछ डेटा सेंड किया, बहुत ही बढ़िया, एंड रिसीविंग एंड पे डेटा आ गया, ठीक है, बहुत बढ़िया। सो यहाँ पे क्या होगा, synchronous पे ये सेंडर की क्लॉक और रिसीवर की क्लॉक जो होगी वो क्लॉक सेम होगी। ठीक है, तो यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट है which is called same clock का। ठीक है, सेंडर की क्लॉक एंड रिसीवर की क्लॉक सेम होगी। जबकि अगर बात करी जाए Asynchronous में तो सेंडर की अपनी एक प्राइवेट क्लॉक होगी। ठीक है, Asynchronous में सेंडर की खुद की एक प्राइवेट क्लॉक होगी एंड रिसीवर की भी खुद की एक प्राइवेट क्लॉक होगी। तो यहाँ पे दोनों की क्या होंगी, प्राइवेट क्लॉक्स होंगी। ठीक है, बात समझ में आ गई। सो ये आप समझा सकते हो यहाँ पे। सबसे मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट यही है, सेंडर और रिसीवर अपना synchronous में दोनों का सेम क्लॉक है, और जबकि बात करी जाए Asynchronous में तो दोनों की क्या है, प्राइवेट क्लॉक्स हैं। ठीक है, क्लियर होगी बात। तो इस तरीके से ये आप समझ चुके हो, क्लियर होगी बात, यस। तो यही दिमाग में रखना कॉन्सेप्ट एंड आगे चल के ये अपन समझेंगे क्या है। तो यार synchronous में क्या होता है कि डेटा ट्रांसमिट होता है in the form of chunks या फिर ब्लॉक की फॉर्म में, और sometime you can say frames. So data in the form of frames, chunks, इस हिसाब से डेटा सेंड होता है या ट्रांसमिट होता है। ठीक है, और Asynchronous की बात करें तो यहाँ पे कैरेक्टर या फिर वन बाइट ऑफ डेटा एक सिंगल टाइम पे ट्रांसमिट होता है। सिंपल है। देखो synchronous में स्पीड बहुत ज़्यादा फास्ट होती है, क्लियर है। एंड अगर Asynchronous की बात करें तो यहाँ पे स्पीड जो है स्लो होती है। अब स्पीड फास्ट होगी तो थोड़ा बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव भी होगा, डेफिनेटली synchronous एक्सपेंसिव है, बट Asynchronous की बात करें तो ये इतना ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं है, इकोनॉमिकल है। ठीक है, एंड यहाँ पे जो टाइम इंटरवल्स होंगे वो कांस्टेंट यूज़ होंगे और यहाँ पे रैंडम टाइम इंटरवल्स होंगे। There are gaps between the data, तो यहाँ पे अगर डेटाज भेजेंगे तो वहाँ पे गैप्स मिल सकते हैं, क्लियर है। एंड इधर Asynchronous में कोई भी गैप अपने को नहीं मिलता। तो ये कुछ डिफरेंसेस हैं जो कि आपको पता होने चाहिए।
एंड यहाँ पे एग्जाम्पल है चैट रूम्स, है ना। चैट रूम्स मतलब आप मान लो वीडियो कॉलिंग है तो वहाँ पे क्या हो सकता है, डेटा का थोड़ा बहुत लॉस भी हो सकता है, डेटा गैप्स हो सकते हैं। अगर आप वीडियो कॉल में जा रहे हो, हो सकता है कई बार डेटा लॉस हो जाए, ठीक है। आप कभी वीडियो कॉल देखते हो ना, हंड्रेड एंड वन परसेंट पूरी क्लियर वीडियो कॉलिंग नहीं होती है, बहुत बार क्या होता है डेटा लॉस हो जाता है। बट वहाँ पे क्या इंपॉर्टेंट रहता है, स्पीड, कि कॉल कट नहीं होना चाहिए। सो, ये इंपॉर्टेंट बात है। सो वीडियो कॉलिंग पे आप synchronous ट्रांसमिशन देख सकते हो डेटा का, चैट रूम में देख सकते हो, टेलीफोन कन्वर्सेशन में देख सकते हो। अगर टेलीफोन में बात करें तो समटाइम्स क्या होती है, आवाज़ थोड़ी बहुत कटती है, बट जो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है वो स्पीड मैटर करती है वहाँ पे। तो उस हिसाब से आप synchronous के एग्जाम्पल्स ये दे सकते हो। क्लियर है बात, समझ गए। जबकि Asynchronous में क्या होता है, कोई भी डेटा लॉस नहीं होना चाहिए। हमारा मेन कॉन्सेप्ट क्या है, Asynchronous में कोई भी डेटा का लॉस नहीं होना चाहिए। सो यहाँ पे भले थोड़ा डिले हो जाए, पॉसिबल है। अब ईमेल्स, ईमेल में अगर थोड़ा डिले हो चलेगा, बट ट्रांसमिट करने में डिले की बात हो रही है, है ना। एक ने सेंड किया दूसरे को ईमेल, तो हो सकता है ट्रांसमिशन करने में थोड़ा सा डिले चल जाएगा, बट जो डेटा है वो एकदम एक्यूरेट जाएगा, डेटा में कोई भी लॉस होता हुआ नहीं दिखेगा। So this is the example of asynchronous transmission. Clear हो गई बात। ऐसी फॉर्म्स और लेटर्स में भी आप लोग Asynchronous डेटा ट्रांसमिशन या डेटा ट्रांसफर देख सकते हो। क्लियर हो चुकी बात। तो ये एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है एंड मैं होप कर रहा हूँ कि आपको वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग synchronous का एग्जाम्पल देते हुए हंड्रेड एंड वन परसेंट समझ में आ गया। अभी मैंने आपको ईमेल बताया, ईमेल में कोई भी डेटा लॉस नहीं होता, सो that's why यहाँ पे लिखा है कि कोई भी गैप नहीं मिलेगा डेटा में, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट बात है Asynchronous की, समझ गए भैया। तो अगर आप लोग डायग्राम देखोगे सेंडर टू रिसीविंग एंड पे synchronous का डेटा ट्रांसमिशन कुछ इस तरीके से जाता है एंड यहाँ पे आपको Asynchronous में डिले मिलेगा क्योंकि यहाँ पे स्टॉप बिट्स और स्टार्ट बिट्स भी होंगी एंड बीच में कहीं डेटा होगा। सो डेटा कहीं भी लॉस हो ही नहीं सकता। सिंपल हो गई बात, क्लियर हो गई बात, यस। अब ये तो हमने समझ लिया क्या synchronous और Asynchronous क्या है उनके बारे में, ठीक है। उनके बारे में हमने एक ब्रीफ आइडिया भी ले लिया। अब दूसरी चीज़ ये है कि जब भी हम Asynchronous डेटा ट्रांसफ़र कर रहे होते हैं ना, तो Asynchronous में क्या होता है, मोस्टली सीपीयू आईओ के साथ इंटरेक्ट कर रहा होता है। So with the help of control signal data transfer यहाँ पे होता है, Asynchronous के हिसाब से बात की जाए, ठीक है। तो यहाँ पे यही चीज़ सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है। तो बात समझ में आ रही है। तो ये मोस्टली काम होता है अपना Asynchronous के अंदर। एंड Asynchronous में अगर डेटा ट्रांसफ़र सीपीयू कर रहा है तो यहाँ पे कंट्रोल सिग्नल्स की बात हो रही होती है, तो कंट्रोल सिग्नल्स यहाँ पे मेजर इंपॉर्टेंट बात होती है, ठीक है। एंड इसमें अगर आप लोग देखोगे तो दो मेथड्स यूज़ होती है Asynchronous में। Asynchronous में दो मेथड्स यहाँ पे मैं लिख देता हूँ शॉर्ट में, एसिंक लिख देता हूँ। चलो, Asynchronous की दो मेथड्स होती हैं। पहली मेथड है स्ट्रोब, स्ट्रोब कंट्रोल मेथड, ठीक है। पहली मेथड क्या है? स्ट्रोब कंट्रोल, ठीक है भैया। दूसरी मेथड का नाम है hand shaking method, hand shaking method, ठीक है। ये दो मेथड्स यूज़ होती है Asynchronous में, क्लियर हो गई बात, है ना। ये इंपॉर्टेंट पार्ट है कि ये दो मेथड्स होती है। अब इन दो मेथड्स में काम क्या क्या है, देखो स्ट्रोब में क्या है कि अगर सेंडर ने डेटा सेंड किया है टू द रिसीवर, है ना, स्ट्रोब कंट्रोल की बात हो रही है अभी, तो सबसे पहले स्ट्रोब को देख लेते हैं। तो डेटा सेंड किया, बहुत ही बढ़िया। तो यहाँ पे स्ट्रोब क्या बताएगा, स्ट्रोब आपको बताएगा कि भाई यहाँ पे डेटा सेंड हो चुका है, बट यहाँ पे मान लो ऊपर है डेटा, नीचे स्ट्रोब जा रहा है, तो ये तो हमें समझ गए कि डेटा सेंड वाला काम हो चुका है। तो यहाँ पे लिख देते हैं डेटा, ये सेंडर है, ये रिसीविंग एंड है, बहुत ही बढ़िया। तो मैं लिख भी देता हूँ, चलो इसकी कन्फ्यूज़न ना हो। तो सेंडर को एस से डिनोट कर देते हैं और रिसीविंग एंड को आर से डिनोट कर दे रहे हैं, बहुत ही बढ़िया। तो सेंडर ने डेटा सेंड किया to the receiving end and receiver को पहुंचा नहीं पहुंचा इसकी कोई गारंटी नहीं है। तो स्ट्रोब में कोई भी एक्नॉलेजमेंट नहीं मिलता। एक्नॉलेजमेंट मतलब कि रिसीवर उसको भेज नहीं रहा है कि हाँ मेरे पास डेटा आ चुका है, तो यहाँ पे कोई भी एक्नॉलेजमेंट का फंडा नहीं होता, ठीक है। एक्नॉलेज को इस तरीके से दिखाते हैं, ए सी के शॉर्ट फॉर्म में, है ना, एक्नॉलेजमेंट को इस तरीके से बताते हैं। तो ये कंप्यूटर नेटवर्क का कॉन्सेप्ट है। वैसे तो ज़्यादातर आप डिटेलिंग में कंप्यूटर नेटवर्क में सीखोगे, बट मोस्टली इंपॉर्टेंट बात यह है कि स्ट्रोब कंट्रोल में कोई भी एक्नॉलेजमेंट नहीं मिलता है। बस हमें क्या पता चलता है कि सेंडर ने डेटा सेंड किया। अब हो सकता है रिसीविंग एंड पे वो डेटा ना पहुंचे, हो सकता है पहुंच जाए, ठीक है। तो ये बात की क्लियरिटी नहीं रहती, जबकि हैंड शेकिंग में वो काम हो जाता है। अगर डेटा पहुंच गया है रिसीविंग एंड पे तो रिसीवर क्या भेजेगा, उसका एक्नॉलेजमेंट भेजेगा कि भैया जो भी आपने डेटा भेजा है वो डेटा मेरे को मिल गया है, ठीक है। सो डेटा मिल गया है and this is the acknowledgement, you can say. इसको क्या कहेंगे हम, एक्नॉलेजमेंट कहेंगे। अब मान लो मल्टीपल डेटा भेज रहे हैं हम, ठीक है, बहुत बढ़िया, जिससे कि सारी चीज़ें क्लियर होंगी ना। तो एक काम करते हैं, हैंड शेकिंग को और थोड़ा सा अच्छे से देखते हैं। सेंडर एंड है, अब मैं एस नहीं बना रहा हूँ सेंडर को, आप सभी को समझ गए, एंड ये रिसीविंग एंड है, ठीक है भाई। हम मल्टीपल डेटा भेज रहे हैं, डेटा डी वन भेज दिया, ठीक है, क्लियर है। अब डी वन भेजा और रिसीविंग एंड पे उसको डी वन पहुँच चुका है, तो उसने क्या भेजा, इसका एक्नॉलेजमेंट भेज दिया टू the sender कि हाँ भाई, एक्नॉलेजमेंट बताएगा, एक्नॉलेजमेंट कह लो रिस्पॉन्स कि यार हाँ डी वन मेरे को मिल गया, ठीक है। रिसीवर ने भेजा है कि मेरे को डी वन मिल गया और वो सेंडर को पता चल गया कि हाँ भाई मैंने सही डेटा भेजा है। अब मान लो सेंडर ने दूसरा डेटा भेजा जिसको हम डिनोट कर रहे हैं डी टू, है ना, और इसको नीचे लिखते हैं डी टू को क्योंकि एक्नॉलेजमेंट ऊपर डिनोट कर रहा है। सो ये डी टू है। तो मान लो डेटा टू जो है वो रिसीवर एंड पे पहुंचा ही नहीं, हो सकता है कुछ इश्यूज हो जाए, हो सकता है कुछ प्रॉब्लम हो जाए, तो फिर वो उसका एक्नॉलेजमेंट सेंडर को नहीं भेजेगा। इसका मतलब क्या है कि सेंडर को पता चल गया कि यार मैंने तो यार डी टू को भेज दिया बट रिसीविंग एंड से मेरे को कोई एक्नॉलेजमेंट नहीं मिला, ठीक है। अब एक्नॉलेजमेंट नहीं मिला तो इसका मतलब मेरे को डी टू दोबारा से भेजना पड़ेगा। सो क्या करेगा सेंडर, दोबारा से डी टू को भेजेगा।
और अगर रिसीविंग एंड पे डी टू मिल जाता है तो फिर वो भेजेगा एक्नॉलेजमेंट ऑफ डी टू, ठीक है। अगर नहीं मिलता तो फिर अगली बार फिर सेंडर उसको डी टू भेजेगा, मतलब डेटा टू भेजेगा। तो इस तरीके से ये काम होता है। And this is the concept of handshaking, ठीक है। हैंड शेकिंग क्या बता रहा है? हैंड शेकिंग यही बता रहा है कि भाई एक एक्नॉलेजमेंट नाम की चीज़ होती है जो कि रिसीविंग एंड बताएगी कि यार ये डेटा मेरे को मिला है कि नहीं, ठीक है। सो इसी को कहेंगे एक्नॉलेजमेंट। और स्ट्रोब कंट्रोल में एक्नॉलेजमेंट नाम का कोई चीज़ होती नहीं है। अगर मैं स्ट्रोब कंट्रोल की बात करूँ तो स्ट्रोब कंट्रोल में क्या होगा, सिर्फ डेटा भेजा जा रहा है, ठीक है, उसको फ़र्क ही नहीं पड़ता डेटा आया है कि नहीं आया है। तो ये बात यहाँ पे होती नहीं है स्ट्रोब कंट्रोल के अंदर। तो ये मेजर इंपॉर्टेंट दोनों में डिफरेंसेस हैं strobe controls and hand shaking में। डेफिनेटली हैंड शेकिंग ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड यूजफुल यही चीज़ होगी, क्योंकि रिसीविंग एंड पे पहुँचना भी तो इंपॉर्टेंट है, एंड पहुँचेगा तब भी एक्नॉलेजमेंट मिलेगा। जैसे डी टू मान लो भेजा उसने सेंडर ने, बट वो पहुँचा ही नहीं तो उसका एक्नॉलेजमेंट मिला ही नहीं। सो सेंडर दोबारा से डी टू भेजेगा, है ना, नेक्स्ट डी टू भेजेगा, एंड if any case कि उसको डी टू मिल गया तो फिर वो बोलेगा हाँ भाई मेरे को डी टू मिल गया, तो वो एक्नॉलेजमेंट भेज देगा। तो ये कॉन्सेप्ट होता है भाई यहाँ पे हैंड शेकिंग का। तो बात समझ में आ रही है। एंड आज इस वीडियो के अंदर हमने synchronous and asynchronous data transmission भी देख लिया है। सो फिलहाल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। बाय।